नमस्कार सौगत आप सभी का एवन टीवी में मैं हूँ आपके साथ मंग माथोर और आप देख रहे हैं एवन उत्राखंड बुलेटिन के शुरुआत करेंगे लेकिन पहले नज़र डालेंगे इस वक्त की सुर्खियों पर मुख्यबंदरी पुषकर सिंग धामी ने आपता प्रभाविट डूंगरी गाउं का किया दोरा भूष खलन में लापता दो लोगों के परीजरों से की मुलाकात कहा प्रभाविट परिवारों की हर संभव मदद करेगी सरकार आपदा से हुए नुकसान खबी लिया जायजा तीवरिष्टी प्रभावित इलाके का जायजा हाथसे में अमरित्कों के परीजरों से मिलकर जताया दुख बाचपुर इलाके के कई गाउं का किया दोरा उद्रखंड में बारिष्ट तबाही के बाद रहा जानगवाने वालों की संख्याउनत तर पहुँची नापता लोगों की तलाश जारी केदारनाद गंगोत्री वयमनोत्री यातरा सुचारू तो कुमाउ मंदर इलाके में 120 सड़के बंद अलमोडा की सोबन सिंग जीना विश्वविद्याले के चात्रों का फूट अगुस्सा कॉलिज परिश्वर की तालाबंदी कर जताया विरोध कहा चात्र संख चुनाव पर फैसला ना होने से चात्रों में भारी रोश संजीवनी संसन निभाया सामाजिक सरुकार सिविल सर्विस इंसिटूट में किया दिवाली फैस्ट कायोजन लोकल उत्पादों को बढ़ावा देने के काम में जुटी आईएस अधिकारियों की धर्म पत्निया अबाई ये खबरों की शिरुआत करते हैं विस्तार से खबर चमोली से है जहां मुख्यमंद्री पुषकर सिंग्धामी ने जिले के आपदा प्रभाविट डूंगरी गाओं का दौरा किया इस दोरान आपको बता दें कि उन्होंने अतीवरिष्टी के कारण भुषकलन में लापता दो लोगों के परिजनों से भेंट की और परिवार को सांतवना दी मुख्यमंद्री ने कहा कि सरकार प्रभाविट परिवारों की हर संभब मदद करेगी उन्होंने डौंगरी गाओं में आपदा से हुए नुकसान का जाइजा भी लिया और अधिकारियों को राहत वबचावकार में तेजी लाने के निर्देश दिये इस दोरान मुख्यमंद्री के साथ परियाटर एवं जिला प्रभारी मंद्री सत्पाल महराज एवं आपदा प्रभंदन मंद्री डॉक्टर धन सिंग रावत मौजूद रहे तो यह प्रदेश के मुख्यमंद्री पुषकर सिंग धामी पौडी के एक दिवस्य दोरे पर रहे मुख्यमंद्री ने विकास सभागार में आपदा और जनपद में हो रहे विकासकारियों को लेकर जिला इस्तरी अधिकारियों के साथ समीक शबै ठकी इस दोरान मुख्यमंद्री पुषकर सिंग धामी ने कहा कि उत्रकंड में हुई बारिश से काफी नुकसान हुआ है कि जिनक्षेत्रों में सड़के टूटी है या फिर पेजल लाईने शतिग्रस्त हो गई है उन्हें सभी क्षेत्रों में आपदा से वे नुकसान की मरमत की जाए कि अधियर काफी नुकसान हुआ है इसमें चमुली जंपद में भी काफी नुकसान हुआ 125 अधे बंद की आठ पूई जो है चतीदस तो हैं अभी बैयानबे 125 में से बैयानबे तुल गई है 23 सभी बंद हैं उनको भी जल्दी कोलने की प्रत्रिया हो रही है इसी तरह से प्रधान मुसी द्रामें सड़ग योजना में 83 बंद की उसमें से 40 कोल भी है अभी 43 बंद है विदुद विवाग के भी 40 450 कोल सतीगरस्त में रस्ट ट्रांसफार्मर्ट सतीगरस्त में और 24 बंद हैं तो बेहरे हैं पसु आनी हुए है परजन आनी हुए है तो वे 18 अक्टोबर को आई आपदा को लेकर हल्दवानी में कुमाओ कमिशनर सुशील कुमार ने प्रेसवारता करते हुए प्राकर्थिक आपदा में हुए नुकसान की जानकारी थी कुमाओ कमिशनर सुशील कुमार ने बताया कि कुमाओ में अब तक 61 लोगों की मौत की प्रिश्टी हुई है और चार लोग लापता बताया जा रहे है जबकि आपदा सहीत विबिन घटनाओं में 36 लोग घायल हुए है जिनका रेस्क्यू कर उपचार कराया जा रहा है साथ ही पूरे कुमाओ मंडल में सरकारी संपत्यों की नुकसान का प्रारहमविक आकलन 2000 करोड का है जबकि नीजी संपत्ती घर, मकान, जमीन के आकलन के लिए लग टीम बना कर सर्वे किया जा रहा है कुमाओ कमिशनर ने खा कि फिलाल रेस्क्यू अप्रेशन में सीना के साथ हेलिकॉप्टर सहीद, SDRF, NDRF और 1500 पुलिस के जवान सहीद पूरा सरकारी तंथर लगा हुआ है लेकिन जो विद्यूत की मैं बात करूँ तो चंपाउत का एक स्टेशन जो 33 के वियका है वो छोड़के बाकी विद्यूत के स्टेशन चालू हो गया है उसको भी हमने बाइपास करके ओखल कांडा से उससे उसको चालू किया तुवे एग्री कल्चर ट्र्यू ग्रूप की ओर से आयोजित एग्री कल्चर लीडर्शिप कॉनक्लेव एम लीडर्शिप अवाड दोहसौर एकिस में उत्राखंड को बैस्ट हाटी कल्चर स्टेट पुरुसकार से नवासा गया है राज़ानी दिल्ली में आयोजित हुए सकारिक्रम में केंडरी क्रिशी मंतरी ने उत्राखंड सरकार की और से क्रिशी मंतरी सुबहुद उन्याल को हाटी कल्चर के एक शेतर में पहला इस्ठान पराप्त करने पर पुरुसकार देकर समानित किया देरादून पहुचने के बाद कृशी बंतरी सुबोद उन्याल ने मीडिया से मुखादिब होते हुए कहा कि उत्राखंड में बागवानी की अपार संभावना है और उत्तम किस्प की पौद उत्राखंड में तैयार की जाती है गुणवत्ता परक पौली हाउस में बागवानी की जाती है जिसका नतीजा उत्राखंड को पहला इस्थान के रूप में मिला है इसके लिए उन्होंने सभी अधिकारी, करमचारी और बागवानी करने वाले किसानों को बधाई दी है देखे निसी दूर से बहुत ही अच्छी ख़वर है राजी के लिए कि हमें देश में सरस्थिस्ट और टिकल्टेर इस्टेट का वाड़ मिला और यह इस बात का प्रवान है कि पिछले तीन-चार वर्सों में हम लोगोंने लगातार प्रयास किये कि इस राज में किसान की आर्थिक इस्थिती मजबूत हो और खिर्टी के प्रतिक उदासिंता घटे और जो अधरनिये प्रदानमंत्री की परिकल्पना थी किसान काया को दुगना करना इसके लिए हम लोगोंने तमाम रिफॉम्स भी किये जाए और खासकर बागवानी छेतर में जिस तरह से इस राज के सेव को मार्केट नहीं मिल पाता था और इस राज का सेव हमाचल के नाम से वाजार में जाया करता था आज हमको पिछले तीन मुर्स में सबलता मिली कि आज हम चार लाग से ज्यादा बॉक्सेज में अपने राज के सेव को मार्केट ने पहुचाना हैं काम कर रहे हैं तो वे बाजपूर में पूर्व मुख्यमंदरी हरी शरावत ने भारी बारिश से हुए नुकसान और जन्हानी का निरिक्शन किया इस दोरान उन्होंने मृतक के परीजरों से मुलाकात कर दुख विक्त किया उन्होंने प्रदेश सरकार पर लापरवाही बरतने का आरोप लगाते हुए लोगों को उचित मुआफ़ा जल्द उपलब्द कराने की बात कही आपको बता दें कि तीन दिन की मुस्राधार बारिश से जल्भराव के चलते जन जीवन पूरी तरह अस्त वेस्त है बारिश से बाचपुर के ग्राम जारखंडी निवासी रामदद भट की नदी में बहने से मौत के साथ साथ लोगों का भी भारी नुकसान हुआ है तो फिर रायसरकार ने एक पोता ही क्योंबर दैम्स और ऐसी जगवें सबसे ज़्यादा ना जूखूंती है यहां मैंने सार तराई में पोच्छ लिया जैमों का पानी चोड़ा गया लेकिन किसी बरबाद होगी, लोगों की दुबाने बरबाद होगी, कौन सी चीज ऐसी है जो बरबाद नहीं। और अब हालत ये है। बरबाद होगी, लोगों की दुबाने बरबाद नहीं। बरबाद होगी, लोगों की दुबाने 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 बरबाद होगी, लोगों की दुबान को नहीं मिल पाई है कि एक ग्रामे इस वेटर में कारे करता हूं के साथ एक मुलाकार इस आए सुमारी करने के लिए मैं यहाया हूं और इसमें जो अभी लगभग एक घंटे से मैं रोड़की इंटेंस के बाद अली तक जो कारवाई आपके सामने चल रही जी उसके बारे में मैंने जब प्रस्ट किया कारे करताओं से क्या इन पॉणे पांग सालों में कोई भी विकास के कारे आपके छेतर में हुए तो हर कारे करता का एक है कहना था इन पहुने पांच सालों में बीचेपी के राज में एक भी विकास का कारे उनके छेत्रों में नहीं होगा। इन पहुने पांच सालों में नहीं होगा। संजीवनी संस्ता उत्तराखंड के आईएस अधिकारियों की पतनियों की संस्ता है जो राज में लगादार सामाजिक कारे में अपनी भूमी का निभाता है। इसी को लेकर हमारे संवादाता शेलेंदर पांडे ने खास बात की संजीवनी संस्ता की अध्यक्षय हरलीन कौर संधू से। राजधानी देरादून में संजीवनी दिपावली फेस्ट का आयोजन हो रहा है यह आयोजन दो दिनों तक चलने वाला है। आयोजन करता क्या ध्यक्षय है हरलीन कौर संधू जी हम इनसे जानने की कोशिस करते हैं कि इस तरह का जो आयोजन है इसका मकसद क्या है। मैं पहले तो हमारे चैनल में आपका स्वागत है इस तरह का जो फेस्ट का आयोजन है क्या इसका मकसद है। हम लोगों ने दिवाली फेस्ट इस परपर से लगाया है कि जो उत्राखंड के आटीजन्स हैं और यहां के एंट्रेपर्नियोर्ज हैं उनको हमें एक प्लैटफॉर्म दे सकें जो कि अफोड़ेवल हो जहां उनका बहुत खर्चाना हो। कोविट के कारण बहुत जादा बिजनस पर एफेक्ट हुआ है तो हम चाहरे थे कि उनको ऐसा प्लैटफॉर्म दें जहां पर वो अपने प्रॉडिक्स तो दिखा सकें उनकी कोई सेल हो सकें ताकि उनको भी थोड़ा सा आर्थिक लाब हो पाए और जो हम इस से अर्ण करें करेंगे वह हम अपनी सोशल वेलफेर एक्टिविटीज पर यूज करेंगे कमप्लीटली उत्राखंट के लोगों के लिए मैं इस फेष्ट में कौन-कौन से समान है कहां कहां से लोग इसमें आय हुए है और किस तरह के यहां पर समागरी है हमने कोशिश ही के लिए है कि उत उत्राखंट के आर्टीजन्स और एंटेपर नियूर्स को यहां बुलाया जाए और मुस्ट सभी वहीं के हैं एक आद कोई बहार से होगा पाकी सब उत्राखंट के ही लोग है तभी उनी के लिए हमने प्रोग्राम आयो जिद किया है और समान जैसे आप देख रहे हैं का कारोबार है उनका हो मेंट सोप्स का है कॉस्मेटिक्स का है यह सब आहां पे और लाइव हनी वी एक श्रक्षिन का भी एक होगा और मेहंदी का भी इस लिए योजन किया क्योंकि करवच वाथ है संडे को तो लोग जो आएं वह अपना मेहंदी का भी करवा के जाएं एक ऐसा जगे हो जहां पर सब कुछ उनको मिल पाए ताकि उनको और कहीं ना जाना पड़े हैं जो लोकल उद्योगे उसको बढ़ावा के लिए इस तरह के आयोजन को कितना महत्पून मानती हैं बहुत महत्पून मानते हैं इस्पेशलिए कोविट के कारण जो डेड़ दो साल से इतनी आर्थिक खानी जो हमारे कारोबार में हो रही है उसके लिए हमें उनको दुबारा भी है टू पर मोट दें हमको प्लाटफॉर्म देना है कि उनके दुबारा उनका काम चुरू हो पाए इसलिए बहुत जरूरी है अभी हमारे साथ मोजूद थी मैं जो संजीवनी दि जैलेंदर पांडे एवन टीवी देरादून बड़ते अगली खबर की ओर राजधानी देरादून में संजीवनी संस्था की ओर से ओल्ड मसूरी रोड इस सिद सिविल सर्वेस इंस्टिटूट में दिवाली फैस्ट का आयोजन किया गया जिसमें लोकल उत्पादों को अधिकारियों की पतनियों की संस्था है जो राज में लगातार समाजिकारियों में अपनी एहम भूमी का निभाता है इस तरह के फैस्ट के आयोजन का क्या कुछ उद्देश है इसी को लेकर हमारे समाधादा शेलेंद्र पांडे ने खास बात की संजीवनी संस्था की सचि रस्मी बर्धान जी हम इन से जानने की कोशिज करते हैं कि आज यहां पर इस संस्था के द्वारा एक फेश्ट का यूजन किया गया है उसका मुख उदेश किया है मैं माज जो आप लोगों ने दिवाली फेश्ट का यूजन किया है इसका मुख उदेश किया है इसका मुख उदेश तो यह है कि सामाज जो अभी हमने कोविट के वज़े से काफी टाइम से लोगों को नुकसान हुआ है सभी छोटे बड़े व्यापारियों को तो एक हो जाए उन्हें जो संजीवनी संस्था है इसका मुख्य कार्य क्या है और किस किस छेत्र में काम कर रही है संजीवनी संस्था का काम सोशल वर्क ही है समाजिक उठानी है और इसका कार्य छेत्र पूरा उत्राखंड है उत्राखंड में कहीं भी जहां भी हमारी जरूत होती ह जो भी हम जिसकी भी जितनी मदद कर सकते हैं, हम कोशिश करते हैं उनकी हर प्रकार से मदद करने की, ऐसा कोई fix कारे नहीं है जिसको भी जरूरत होती है और अगर संजीवनी वहां तक पहुच पाती है, उनकी मदद कर सकती है, तो वो जरूर करती है यहां जो IOSP हुआ है इसमें जो पोड़क्ट है किस तरह के हम पर पोड़क्ट है और बढ़ आधाधा बेसे के लिए इस तरह का IOSP को přिटना महत्पूर मांती है जादा तर तो यहां लोकल लोग ही हैं और लोकल लोगों को महत्व देना बहुत जरूरी है क्योंकि बाहर से तो लोग बड़े बड़े आयोजनों में लोग बुलाते ही हैं लेकिन इस तरह है कि छोटे आयोजन के लिए छोटे प्लेटफॉर्म पे इन लोगों को बुलाना, बड़े लोग तो सभी मौका देते हैं, लेकिन छोटे लोगों को मौका कम ही मिल पाता है अच्छी जगह पे जाकर के लगाने का, तो इसलिए ज्यादा तर तो हमारे लोकल ल हमारे सामान है, वो सब यहीं पे करने वाले, बनाने वाले लोग हैं, उत्राखंड में ही हैं ज्यादा तर लोग, कुछ हो सकता है दूसरे शेहर से आए हों उत्राखंड के, पर हैं ये सारे उत्राखंड के हैं। चले बढ़ते हैं, अगली ख़वर के और आपको बता दें कि बाजपुर मंडी समीती सभागार में धान खरीद को लेकर किसानों और राइस मिलर्स के बीच बैठक का आयजन किया गया, इस बैठक में एक किसान की और से राइस मिल सौमी को अपशब्द कहने से हंगामा हो ग आपको बता दें कि बारिज से किसानों के धान की फसल को काफी नुकसान पहुंचा है, और धान खरीद को पुना सुचारू करने के लिए इस बैठक को आयजित किया गया था, बैठक में किसानों की और से रखी गई सभी मांगों पर राइस मिलर्स ने अपनी सहमती जताई, लेकिन अभधरता के कारण राइस मिल स्वामियों ने बैठक का भाहिशकार कर दिया, तो वही भारतिय किसान यूनियन के प्रदेश अध्यक्ष कर्म सिंख पढधा ने किसानों के और से राइस मिलर्स से की गई अभधरता पर राइस मिलर्स से माफी भी मांगी, मा भी मांगते हैं उन से, और बता इसे बड़ा क्या करूँ, थोड़े ये भी घर्मी में आगे, किसान पहले दुखी है, हसल बरबाद होगी है, यहां ट्रालियों की लेने लगी हो, तो तोलनी रहे, किसान दुखी होके, किसने गाली नकाल दे होगी, तो मैं उनको बच्च सानविते हैं, हमने सारा तेह हुए इन से, कि सारा धान हम आपका फ्रीदेंगे, सेंट्रों बढ़ावर सारे मिलवाले खरी देंगे उसमेल वालों को इन्होंने तुटू में गाली कुलोज करने लगे इसमें यहां पर अफरत अफरी मच गई है अब किसाने उनके साथ जैसे सहमती बैटेगी वैसे तुवारा मिटिंग करके सहमती बना के हम धाल घ्रीदने के लिए त् मिलर केंजल भी करवा सकते हैं आपना तो यह उत्राखन आगनवाडी 101 संग्ठन संगर्श मूर्चा ने सेकड़ों की संख्या में सचीवाले का कूच किया जहां उन्हें पुलिस ने सचीवाले से पहले ही बैरिगेटिंग लगा कर रोक दिया आपको बता दें कि आंगनवा पें बढ़ा कर दिये जाने की ही घोशना की गई है इस बिलिटिन में फिलाल इतना ही देश-प्रदेश की तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए A1 TV नमस्कार